नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का मेड इजी learning YouTube channel पर। मैं हूं अनमोल सिंह और आज की इस वीडियो में हम भारत के कुछ महत्वपूर्ण बड़े और छोटे बंदरगाह के बारे में जानेंगे जो अक्सर कॉम्पिटिटिव परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और आपको यह वीडियो अच्छा लगता है तो इस वीडियो को लाइक करें। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले समझते हैं कि बंदरगाह क्या होते हैं। दोस्तों, बंदरगाह देश के व्यापार की नींव होती है। यहीं से देश में आयात तथा निर्यात किया जाता है। जैसे कि आप लोग फोटो में देख पा रहे होंगे कि यह पोर्ट किस तरह का होता है। दोस्तों, भारत देश की कुल तटरेखा 7516 किलोमीटर लंबी है और यह तटरेखा देश के तेरह राज्य और केंद्रशासित प्रदेशों को स्पर्श करती है। चलिए अब इस चीज़ को मैप से समझते हैं कि कौन कौन से राज्य और केंद्रशासित प्रदेश हैं जो तटरेखा को स्पर्श करती है। तो चलिए सबसे पहले हम राज्यों के बारे में जान लेते हैं। तो पह, सबसे पहला राज्य है गुजरात, फिर इसके नीचे है महाराष्ट्र, फिर छोटा सा है हमारा ये गोवा, इसके बाद है कर्नाटक, फिर है केरल, फिर है तमिलनाडु, फिर पुनः ऊपर है आंध्र प्रदेश, फिर है हमारा उड़ीसा और अंत में हमारा पश्चिम बंगाल। और अगर केंद्र शासित प्रदेशों के बारे में बात करें तो है हमारा दमन द्वीप, लक्षद्वीप, पौंडीचेरी और अंडमान निकोबार। दोस्तों, बंदरगाह दो प्रकार के होते हैं, एक होता है प्राकृतिक बंदरगाह और दूसरा होता है कृत्रिम बंदरगाह। दोस्तों, वैसे बंदरगाह जिसका निर्माण प्राकृतिक के द्वारा किया गया हो उसे प्राकृतिक बंदरगाह कहते हैं और जो आयात तथा निर्यात को अच्छे ढंग से करने के लिए निर्माण किया गया हो उसे कृत्रिम बंदरगाह कहते हैं। भारत में तेरह बड़े एवं दो सौ छोटे बंदरगाह हैं। तेरह प्रमुख बंदरगाहों में से छह पश्चिमी तट पर और छह पूर्वी तट पर स्थित है। एक प्रमुख बंदरगाह अंडमान एवं निकोबार राजधानी पोर्ट ब्लेयर पर है। तो चलिए दोस्तों, अब इसको हम मैप के द्वारा समझते हैं। सबसे पहले हम तेरह बड़े अंतर्राष्ट्रीय बंदरगाहों के बारे में पढ़ेंगे। तो दोस्तों, पहला बंदरगाह है कांडला, जो गुजरात के पश्चिमी तट पर एक स्थित प्राकृतिक बंदरगाह है। यह कच्छ की खाड़ी में एक ज्वारीय बंदरगाह है। यह बंदरगाह मुख्यतः पेट्रोल और उर्वरक आयात के लिए प्रयोग किया जाता है और यह बंदरगाह उत्तर भारत को सबसे अधिक आपूर्ति करने वाला बंदरगाह है। इसे फ्री पोर्ट भी कहा जाता है क्योंकि यहाँ पर पुनः निर्यात पर कर नहीं लगता है। दोस्तों, दूसरा बंदरगाह है मुंबई। यह महाराष्ट्र में पश्चिमी तट पर स्थित एक प्राकृतिक बंदरगाह है। दोस्तों, यह भारत का सबसे बड़ा प्राकृतिक बंदरगाह है। सर्वाधिक व्यापार इसी बंदरगाह से होता है और इस बंदरगाह को भारत का प्रवेश द्वार भी कहा जाता है। दूसरा है नेवा सेवा, जिसे जवाहरलाल नेहरू पोर्ट ट्रस्ट के नाम से भी जानते हैं। यह पश्चिमी तट पर स्थित एक कृत्रिम बंदरगाह है। यह मुंबई बंदरगाह का एक सहायक बंदरगाह है जो भारत का सबसे बड़ा कृत्रिम बंदरगाह है।
यह एक आधुनिकीकृत बंदरगाह है क्योंकि इस पर बड़े बड़े कंटेनर तथा पूर्णतः कंप्यूटरकृत जैसी आधुनिक सुविधा दी गई है। इस बंदरगाह को मुंबई बंदरगाह पर बढ़ रहे भार को कम करने के लिए बनाया गया था। फिर दोस्तों मरमोगा बंदरगाह, यह गोवा में पश्चिमी तट पर स्थित एक प्राकृतिक बंदरगाह है। दोस्तों यह बंदरगाह जुआरी नदी के मुहाने पर स्थित है। इस बंदरगाह से ईरान को लौह अयस्क निर्यात किया जाता है। दोस्तों इसके बाद है न्यू मंगलोर। यह कर्नाटक में पश्चिमी तट पर स्थित एक प्राकृतिक बंदरगाह है। यह नेत्रावती नदी के मुहाने पर समुद्र तट के किनारे स्थित है। इस बंदरगाह से ईरान को लौह अयस्क निर्यात तथा तेल का आयात भी किया जाता है। फिर दोस्तों इसके बाद है कोच्चिन। यह केरल में पश्चिमी तट पर स्थित एक प्राकृतिक बंदरगाह है। यह केरल राज्य के समुद्र तट तथा वेम्बनाड झील के किनारे स्थित एक सर्वश्रेष्ठ बंदरगाह है। इस बंदरगाह को अरब सागर की रानी भी कहा जाता है। और दोस्तों इस बंदरगाह पर मसालों तथा सूखे फलों का निर्यात काफ़ी बड़े पैमाने में किया जाता है। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आप लोगों को मानचित्र के द्वारा इन चीज़ों को समझने में बहुत मदद मिल रही है। तो चलिए दोस्तों अब हम आगे बढ़ते हैं। दोस्तों हमारा अगला बंदरगाह है तूतीकोरिन। यह तमिलनाडु में पूर्वी तट पर स्थित एक प्राकृतिक बंदरगाह है। दोस्तों यह मन्नार की खाड़ी पर स्थित है। यह एक छिछला बंदरगाह है जिसके कारण बड़े जहाज मुख्य तट से कुछ किलोमीटर पहले ही रुक जाते हैं तथा सामग्री को छोटे-छोटे जहाज से लाया ले जाया जाता है। दोस्तों इस बंदरगाह को मत्स्य निर्यात हेतु विशेष रूप से बनाया गया है। दोस्तों इसके बाद है चेन्नई बंदरगाह। यह तमिलनाडु में पूर्वी तट पर स्थित एक कृत्रिम बंदरगाह है। दोस्तों यह देश का सबसे पुराना और दूसरा सबसे बड़ा बंदरगाह है। यह बंदरगाह भी भारत में सर्वाधिक व्यापार हेतु प्रसिद्ध है। दोस्तों इसके बाद है एन्नोर बंदरगाह। यह तमिलनाडु में पूर्वी तट पर स्थित एक कृत्रिम बंदरगाह है। यह बंदरगाह चेन्नई बंदरगाह का सहायक बंदरगाह है। दोस्तों इस आधुनिक तकनीकों से लैस बंदरगाह को कृषि उत्पादों के निर्यात हेतु विशेष रूप से बनाया गया है। दोस्तों इसके बाद है विशाखापट्टनम बंदरगाह। यह आंध्र प्रदेश के पूर्वी तट पर स्थित एक प्राकृतिक बंदरगाह है। यह देश का सबसे गहरा बंदरगाह है। इस बंदरगाह के निकट डॉल्फिन नोज नामक पहाड़ी होने के कारण यह तेज समुद्री चक्रवर्ती हवाओं, तूफान तथा मानसूनी हवाओं से सुरक्षित रहता है। फिर है पारादीप बंदरगाह। यह उड़ीसा के पूर्वी तट पर स्थित एक प्राकृतिक बंदरगाह है। दोस्तों झारखंड और उड़ीसा का लोह यहीं से जापान को निर्यात किया जाता है। पारादीप बंदरगाह बंगाल की खाड़ी से उठने वाले चक्रवातों झंझावातों से हमेशा प्रभावित रहता है। दोस्तों इसके बाद है कोलकाता बंदरगाह। दोस्तों यह पश्चिम बंगाल में पूर्वी तट पर स्थित एक प्राकृतिक बंदरगाह है। इस बंदरगाह में सालों भर जल की मात्रा पर्याप्त नहीं रहती है, इसलिए इसके सहयोग के लिए हल्दिया बंदरगाह का निर्माण किया गया है। दोस्तों इस बंदरगाह को भारत का टी पोर्ट भी कहा जाता है। दोस्तों अंत में है हमारा पोर्ट ब्लेयर। यह अंडमान निकोबार में बंगाल की खाड़ी में स्थित एक प्राकृतिक बंदरगाह है। दोस्तों इस बंदरगाह को भारत का तेरहवां अंतर्राष्ट्रीय बंदरगाह घोषित किया गया है।
तो चलिए दोस्तों, अब हम कुछ छोटे महत्वपूर्ण बंदरगाहों के बारे में जान लेते हैं। तो सबसे पहले हम गुजरात के बारे में जान लेते हैं। तो पहला है हमारा गुजरात के पश्चिमी तट पर स्थित है मांडवी, और ठीक उसके नीचे है ओखा, फिर उसके ठीक नीचे है द्वारका, और फिर है हमारे इधर भावनगर जो गुजरात के पूर्वी तट पर स्थित है। फिर दोस्तों चलते हैं महाराष्ट्र में। महाराष्ट्र के पश्चिमी तट पर स्थित एक बंदरगाह है जो है रत्नागिरी। फिर उसके नीचे चलते हैं कर्नाटक में। दोस्तों कर्नाटक में एक बंदरगाह है कारवार। फिर उसके नीचे है केरल। केरल में चार बंदरगाह महत्वपूर्ण है जो है कन्नानूर, फिर है कोझिकोड, फिर है क्विलोन और अलेप्पी। फिर दोस्तों चलते हैं भारत के पूर्वी तट की ओर। पूर्वी तट में तमिलनाडु में सबसे महत्वपूर्ण बंदरगाह है कराईकल, फिर है नागपट्टनम और डोंडी। इसके बाद है आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश में दो महत्वपूर्ण छोटे बंदरगाह हैं, पहला है काकीनाडा, फिर है मछलीपट्टनम। इसके ठीक ऊपर है उड़ीसा। उड़ीसा के छोटे महत्वपूर्ण बंदरगाहों में से सबसे महत्वपूर्ण है गोपालपुर बंदरगाह। इसके बाद है वेस्ट बंगाल। वेस्ट बंगाल के सबसे महत्वपूर्ण बंदरगाहों में से है एक है को, कोलकाता और हल्दिया। तो चलिए दोस्तों, अब हम भारत के प्रमुख बंदरगाहों के बारे में कुछ महत्वपूर्ण बिंदुओं को जान लेते हैं। दोस्तों भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह मुंबई है जो महाराष्ट्र में स्थित है। फिर है भारत का सबसे बड़ा कृत्रिम बंदरगाह चेन्नई है जो तमिलनाडु के पूर्वी तट पर स्थित है। फिर है भारत के सबसे गहरा बंदरगाह विशाखापट्टनम जो आंध्र प्रदेश के पूर्वी तट पर स्थित है। फिर है भारत के आधुनिक बंदरगाह नेवासेवा जो जिसे हम जवाहरलाल नेहरू पोर्ट ट्रस्ट के नाम से भी जानते हैं। फिर है भारत का ज्वारीय बंदरगाह कांडला एवं पारादीप को जाना जाता है। फिर दोस्तों उत्तर भारत को सबसे अधिक आपूर्ति करने वाला बंदरगाह कांडला बंदरगाह है जो गुजरात में स्थित है। फिर है जापान को लौह अयस्क निर्यात करने वाला बंदरगाह पारादीप है जो उड़ीसा में स्थित है। इसके बाद है ईरान को लौह अयस्क निर्यात करने के लिए बनाया गया बंदरगाह मंगलोर बंदरगाह है। फिर दोस्तों इसके बाद है भारत का चीनी बंदरगाह मुंबई पोर्ट को कहा जाता है। फिर भारत का चाय बंदरगाह कोलकाता पोर्ट को कहा जाता है। इसके बाद है भारत का कॉफ़ी पतन मंगलोर पोर्ट को कहा जाता है। दोस्तों मसाले के लिए प्रसिद्ध निर्यात करने वाला बंदरगाह कोझिकोड बंदरगाह को कहा जाता है। इसके बाद है पश्चिमी तट का सबसे सुंदर बंदरगाह कोची कोचिन बंदरगाह जो अरब सागर की रानी भी कहा जाता है। इसके बाद है पूर्वी तट का सबसे सुंदर बंदरगाह विशाखापट्टनम बंदरगाह है। दोस्तों इसके बाद है भारत का रसायन बंदरगाह दाहेज बंदरगाह जो गुजरात में स्थित है। इसके बाद है अंत में भारत का सबसे बड़ा निजी बंदरगाह मुंद्रा बंदरगाह को कहा जाता है। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इस इस वीडियो को लाइक करें और अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद।